है लो प्रेंच मेरा इंठीप चैनल में आपका स्वागत है तो आज हम बात करेंगे कि नौजात सीसु यानि कि छोटे बच्चे जो नौजात बेभी होता है तो matar जन्म लेने के बाद जो स्का बाल होता है पुरा सरीर में फेश में बहुत जादाबाल होता है उससे किसे हाट बोड़ी में जो बाल होता है उसे आप असानी से हटा सकते हैं ऐसे तो दो तीन मेना में बच्चे का बाल अपने खुद ज़ड़ जाता है तो ठीक है यदि नहीं हटा तो क्या करें तो कुछ ऐसा घरेलो उपय बताऊंगे जिसका आप प्रयोग करके आसानी से नौजासीसू क बाल को ऑने के बोडिके बाल को हटा सकते हैं तो फ्रेंट्स एदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी और बेल आइकन को प्रेस कर दिए ताकि जो भी नहीं वीजिए लाँगी ओ आपको सबसे पहले मिली वीडियो लाइक और शयर जरूर के लिए तो चलिए वी बहुत ही आसान टिप्स बताऊगी जिसे आप आसानी से करेंगे तो बच्चों को बाल निकल जाएगे, पूरा बोडी साफ हो जाएगा तो सबते पहले आपको करना है बच्चों को बड़ी को बाल को हटाने के लिए आपको लेना है जो आटा आप खाते हैं जिसका रोटी बनाते हैं उस आटा का आपको परियोग करना है तो आपको लेना है थोड़ी सी आठा और थोड़ी सी बेसन लेना है दोनों को आप अच्छी तरह से गुठ ले आपको पूरा टाइट करके गुठना जिसे को रोटी बनाते हैं वैसे ही अच्छी तरह से गुठ ले और बच्चों को पूरा बड़ी जहां भी बाल है बड़ी पर उसको अच्छी तरह से लागा कर धीरे धीरे करकंपने आपी अच्छा्ता रग णेश्पशय स्केट वहे द्रण हो सकत है युग अच्छा ओर करने वांच्छा दीरे करें तो धीरे धीरे करने लेगे जैसे आप कुछ दिन तक ही करेंगे एक सप्ता तक तक आपको पता चलेगा कि इसमें बहुत इंप्रूब हो रहा बहुत फैदा मिल रहा तो कुछ दिन तक रेगुलर यदि आप एक महिना तक ऐसा करते हैं तो जितना भी बच्चे का बडी का बाल हो धीरे-धीरे निकलने मिलना है तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलती हूं आगले नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए थाइंक्यू सो मच पाइबर टेक क्यार